Hello friends, welcome to Literary Scholar channel. और अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं बता दूं कि इस चैनल पे हम इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपको कोई वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हो कि मुझे इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, मैं उसको जल्दी से जल्दी आपके पास लाने की कोशिश करूँगी। और अगर आप कुछ खोज रहे हो तो आप प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पे सेक्शन वाइज सब कुछ डिवाइड है, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप पुराने हैं, it means पुराने इन द सेंस कि आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है, तो welcome back इस न्यू वीडियो में और thank you for subscribing me. तो चलिए आज का जो वीडियो है उसके बारे में थोड़ी बात कर लें कि जो हमने क्वेश्चन पेपर सीरीज़ शुरू किया था ugc net का, तो वो मैंने 2004 से शुरू किया था। तो उसमें कुछ बच्चों का कमेंट आया कि 2014 से आप शुरू करिए इस पेपर को। तो अब जब 2004 का मैंने पाँच क्वेश्चन डाल रखा है तो मैं सोच रही हूँ कि इसको पहले कंप्लीट कर लेते हैं 2004 के 50 क्वेश्चंस, उसके बाद जो नेक्स्ट जो पेपर आएगा वो 2014 से मैं आपको दे दूँगी। तो हमने 2004 के फाइव क्वेश्चंस देख लिए थे। अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर सिक्स से हम आज वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है या पहला क्वेश्चन कहिए आज के वीडियो का, वो है which of the following is written in Samuel written by Samuel Butler. तो सैमुअल बटलर के थ्रू लिखी हुई बुक का नाम बताइए। रिलीजियोलेसी पहला ऑप्शन, दूसरा डेविड सिंपल, थर्ड हुडीब्रेस और फोर्थ जो ऑप्शन है वो है journal of the plague year. तो इसका करेक्ट आंसर है हुडीब्रेस। हुडीब्रेस जो है एक मॉक एपिक है, मॉक हीरोइक नैरेटिव पोयम है, sorry not epic, mock heroic narrative poem है, जिसको कि सेवनटीन सेंचुरी में आ, लिखा गया था या सेवनटीन सेंचुरी में ये जो पोयम है वो आई थी। इसके ऑथर एज यूजुअल जब आप जान रहे हो कि सैमुअल बटलर हैं। ये सटायर है पूरे प्यूरिटन मूवमेंट पे, तो प्यूरिटनिज्म जो है उस पर ये सटायर के रूप में वर्क हुई है। फिर सटायरिक पोयम जो है ये इसको लिखा है सैमुअल बटलर ने iambic tetrameter in a closed couplets, ठीक है, इस इस फॉर्मेट में इसको लिखा गया है। फिर वर्क इस इस चीज़ को पब्लिश किया गया थ्री पार्ट में और हर पार्ट हर पार्ट जो है वो थ्री कैंटो में डिवाइड है। तो जो पहला पार्ट आया वो है 1663 में आया, सेकंड पार्ट जो है वो 1664 में आया और थर्ड पार्ट जो है वो 1678 में आया। अब जो अदर ऑप्शन है उसके बारे में भी थोड़ा देख लेते हैं। रिलीजियोलेसी ये जॉन ड्राइडन का वर्क है और इसका जो फुल टाइटल था वो था रिलीजियोलेसी और अ लेमेंस फेथ, ये आई थी 1682 में। रिलीजियोलेसी इसमें जो है 462 लाइन की ये पूरी पूरी ये पूरा पूरा वर्क है और जिसको कि लिखा गया है कंजिक्यूटिव राइमिंग कपलेट्स में।
ठीक है, अब डेविड सिंपल के बारे में बात करें तो इसके जो ऑथर है वो है सारा फील्डिंग्स, फील्डिंग। ठीक है, अब अगर हम journal of the plague year की बात करें तो ये जो जर्नल है ये लिखा था डेनियल डीफो ने और इसको पब्लिश किया था 1722 में। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। Which of the following poems did Milton write in octosyllabic couplet? तो इसका पहला ऑप्शन है एल पेंसरिसो, दूसरा है ऑन his blindness, तीसरा ऑप्शन है लिसिडस एंड फोर्थ ऑप्शन है on the late massacre in Piedmont. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, इसका जो आंसर होगा वो है एल पेंसरोसो। ठीक है, एल पेंसरोसो की बात करें तो ये जॉन मिल्टन ने लिखा था, इसको दो लैंग्वेज में लिखा गया था, इंग्लिश में और लैटिन में। अब अगर ऑन his blindness की बात करें, दूसरा जो ऑप्शन है, तो ऑन his blindness इसको कहा जाता है also known as when I consider how my light is spent. ठीक है, ये एक सोनेट है जिसको मिल्टन ने लिखा था और the sonnet was first published in Milton's 1673 poem in his autograph notebook in iambic pentameter. तो आयम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया था, ऑटोग्राफ नोटबुक में इसको, इस पोएम को लिखा था मिल्टन ने। सोनेट इसका, मतलब सोनेट में ये एक सोनेट है, सॉरी। फिर पोएम जो है इसको 1655 में इसको मिल्टन ने लिखा था और ये पब्लिश हुई थी 1673 में, सॉरी मैंने, मेरे से मिस्टेक हुआ। ये जो सोनेट है ऑन his blindness, इसको फर्स्ट पब्लिश किया था मिल्टन ने 1673 की जो पोएम इनकी आई थी ऑटोग्राफ नोटबुक उसमें, और इसको लिखा था इन्होंने 1655 में जब वो ब्लाइंड हुए थे उसके तीन साल बाद, 3 year after Milton become completely blind. ठीक है, मिल्टन जब ब्लाइंड हुए थे तो उस समय उनकी एज 44 ईयर्स थी। ये एक पेट्रार्कन सोनेट है और इसमें 14 लाइंस हैं और इसका जो राइमिंग स्कीम होगा वो है A B B A, A B B A, C D E, C D E. ठीक है, अब जो तीसरी, तीसरा ऑप्शन इसमें था वो था लिसिडस। लिसिडस जो है इसको इसको मिल्टन ने लिखा था 1637 में और एज ए पेस्टोरल एलिजी, और ये जो पोएम है वो 193 लाइन की ये पोएम है और ये इर्रेगुलर राइम्ड है। इसको रीपब्लिश किया गया था 1645 में और इसको जो है एडवर्ड किंग जो कि मिल्टन के फ्रेंड थे उनके डेथ के आ, बाद उनको कोमेमोरेट किया था लिसिडस लिख के आ, मिल्टन ने। ठीक है, तो ऑन अब फोर्थ ऑप्शन जो था क्वेश्चन नंबर 7 का वो था on the late massacre in Piedmont. ये एक सोनेट है जिसको कि लिखा था जॉन मिल्टन ने और ये इंस्पायर्ड हुए थे इसको लिखने के लिए Easter massacre of the well Waldensians in Piedmont by the troop of the Charles Emmanuel's Emmanuel second sorry. फिर इसको जो है ये सोनेट 18 मिल्टन की जो है ये सोनेट नंबर 18 है, जिसको आइम्बिक पेंटामीटर में लिखा गया है और इसमें जो है टेन सिलेबल पर लाइन, मतलब पर लाइन में इसके टेन सिलेबल हैं और इसमें फोर्टीन लाइंस हैं और इसकी जो राइमिंग स्कीम है, राइमिंग जो इसकी साइकिल जो राइमिंग स्कीम है वो कहेंगे आप A B B A, A B B A, C D C, C D C, ये स्पेंसेरियन सोनेट है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर एट की अगर हम बात करें, which of the following plays is not written by Congreve. Congreve के थ्रू इसमें से कौन सा ऐसा प्ले है जो कि नहीं लिखा गया है? तो पहला है वे ऑफ द वर्ल्ड, दूसरा ऑप्शन है ओल्ड बैचलर, तीसरा ऑप्शन है लव फॉर लव एंड चौथा ऑप्शन है रिलैप्स। तो इसमें रिलैप्स जो है वो नहीं लिखा हुआ है। अब अगर the way of the world की बात करें तो ये प्ले है विलियम कॉनग्रीव का और इसको one of the best restoration comedy का के रूप में भी देखा जाता है। ये प्ले जो है वो सेंटर्ड है टू लवर्स जो कि मिराबल एंड मिलामेंट, इनके ऊपर बेस्ड है और इसको जो है प्रीमियम किया गया था अर्ली मार्च 1700 में और in theatre in Lincoln's Inn Field in London. इसमें जो एंटागोनिस्ट है या जो विलन है वो है फेनैल, ठीक है। अब ओल्ड द ओल्ड बैचलर की बात करें तो ये फर्स्ट प्ले था विलियम कॉनग्रीव का जिसको कि प्रोड्यूस किया 1693 में, ठीक है। अब अगर लव फॉर द लव की बात करें तो ये भी विलियम कॉनग्रीव का ही प्ले है। इसको प्रीमियम किया गया था थर्टीथ अप्रैल 1695 में लिंकन्स इनफील्ड थिएटर में, ठीक है। अब रिलैप्स की बात करें और अ वर्च्यू ये इन अ डेंजर, ये रेस्टोरेशन कॉमेडी है और इसको वेनबर्ग ने लिखा है, जॉन वेनबर्ग ने 1696 में। The play is a sequel of Colley Cibber's Love Last Shift और the fool in the fashion, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन की अगर हम बात करें तो इसमें ड्राई इसमें पूछा है कि Dryden's All for Love is an adaptation of, किसका एडेप्टेशन है ऑल फॉर लव ड्राइडन की जो वर्क है। तो पहला जो इसका ऑप्शन है वो है फिलिस्टर, दूसरा ऑप्शन है रोमियो एंड जूलियट, तीसरा ऑप्शन जो है वो है Antony and Cleopatra and fourth option है Edward four sorry Edward second. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Antony and Cleopatra. And Philister की बात करें तो ये फ्रांसिस ब्यूमाउंट का एंड जॉन फ्लेचर का ये प्ले है और फिलिस्टर और a love lies a bleeding is an early Jacobean play Jacobean era stage play एक एक ट्रेजाई कॉमेडी है। फिर रोमियो जूलियट की बात करें तो ये ट्रेजिडी है रिटन बाय विलियम शेक्सपियर और इसको ओरिजिनली इन्होंने पब्लिश किया था 1597 में। फुल टाइटल जो था रोमियो जूलियट का वो था the most excellent and lamentable tragedy of Romeo and Juliet. Genre जो है इस प्ले का वो है ट्रेजिक, ये ट्रेजिडी है मतलब ट्रेजिक ड्रामा एंड प्रोटैगनिस्ट की बात करें तो रोमियो और जूलियट है। एंटनी एंड क्लियोपेट्रा की बात करें तो ये भी ट्रेजिडी है विलियम शेक्सपियर की। The play was first performed by the King's Men at either the Black Friar Theatre और अ ग्लोब थिएटर, इसी में कहीं ये इस प्ले को परफॉर्म किया गया था। फुल टाइटल जो थी वो है थी the tragedy of Antony and Cleopatra और फर्स्ट फोलियो जो 1623 में पब्लिश हुआ था उसमें इसको पब्लिश किया गया था। Edward second, the troublesome reign and lamentable death of Edward the second king of England with the tragic fall of proud Mortimer, ये जो है ये प्ले है क्रिस्टोफर मार्लो का और आज यहाँ पे ये मतलब क्रिस्टोफर मार्लो का ये प्ले है। फिर क्वेश्चन नंबर टेन की अगर हम बात करें, which of the following books proposes the political theory, तो इसमें जो पहला ऑप्शन था वो था प्रिंसिपा, दूसरा था लेवियाथन, तीसरा था एंटनी एंड मेलेंकली एंड चौथा ऑप्शन था लिबर्टी ऑफ प्रोफेसिंग। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो लेवियाथन। लेवियाथन जो है प्रिंसिपिया, प्रिंसिपिया जो है ये बुक ऑन मैथमेटिक्स है। लेवियाथन ये जो है ये लिखा गया था बुक बाय थॉमस हॉब्स और इसको पब्लिश किया था 1651 में। और ये जो है ये structural, structure of the society and legitimate government के ऊपर ये पॉलिटिकल थियरी से रिलेटेड ये पूरी बुक है। एंटनी एंड मेलेंकनी की बात, Antony, yes Antony and Melancholy की बात करें तो ये रॉबर्ट ब्रिटन की बुक है और ये medical text book and philosophy पे बेस्ड है। फिर लिबर्टी ऑफ प्रोफेसिंग की बात करें तो ये जर्मी टेलर के थ्रू लिखी हुई बुक है और ये एसे है based on the religious freedom और ये आई थी 1647 में। एंड एनाटमी, एनाटनी एंड मेलंकली की बात करें तो 1621 में। तो ये आज का वीडियो है और अभी एक और वीडियो हम डालेंगे पैराडाइज लॉस्ट का जो एक्सप्लेनेशन वीडियो है लाइन बाय लाइन उसका। तो अगर आपको और कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए और कुछ लोगों का जो क्वेश्चन था वो मैं आज नहीं तो कल आपको वो सारे आंसर दे दूँगी। और कुछ लोगों ने बताया था, वीडियो बनाने को बोला था कि सिलेबस के बारे में बताइए, तो उसके बारे में भी मैं वीडियो में जल्दी लेकर आऊँगी। So till then take care of yourself, stay blessed and thank you for watching this video.